दोस्तों, 2017 के यूपी विधानसभा चुनाव से पहले बीजेपी से गठबंधन करके और 2022 के यूपी विधानसभा चुनाव से पहले सपा से गठबंधन करके अब 2024 में फिर से बीजेपी के साथ आने वाले Om Prakash Rajbhar का पीला गमछा अभी भी मुख्तार अंसारी का चमचा बना हुआ है। मुख्तार अंसारी की मौत के बाद एक न्यूज़ चैनल से बातचीत करते हुए सुभासपा यानी सुहेलदेव भारतीय समाज पार्टी के अध्यक्ष Om Prakash Rajbhar ने एक बार फिर मुख्तार अंसारी को गरीबों का मसीहा बताया। अपनी गोलियों की बौछार से पूरे उत्तर प्रदेश की शांति भंग करने वाले मुख्तार को एक बार फिर राजभर ने क्रांतिकारी बता दिया। यूपी की मौजूदा योगी सरकार में कैबिनेट मंत्री Om Prakash Rajbhar वही नेता हैं जो बांदा जेल में मुख्तार अंसारी से मेल मुलाकात के लिए जाते थे। ये वही Om Prakash Rajbhar हैं जो सपा के साथ रहते हुए अंसारी परिवार के किसी भी सदस्य को यूपी की किसी भी सीट से चुनाव लड़वाने की तैयारी करते रहते थे। ये वही Om Prakash Rajbhar हैं जिन्होंने सपा के साथ गठबंधन में अपनी पार्टी के टिकट पर मुख्तार के बेटे अब्बास को मऊ विधानसभा सीट से चुनाव लड़वाया और जितवाया था। सवाल यह है कि ओपी राजभर ने अंसारी परिवार का कौन सा ऐसा कर्जा देना है जो वो आज भी मुख्तार की मुख्तारी का गाना गाने में लगे हैं। जब तक वो सपा के साथ थे तब तक माना जा सकता था कि वो सपा के पाले हुए मुख्तार का महिमा मंडन तो करेंगे ही, लेकिन आज बीजेपी की सरकार में मंत्री होने के बाद भी उनकी ऐसी कौन सी मजबूरी है जो वो मुख्तार की मसीही का रैप सॉन्ग गा रहे हैं। दोस्तों, राजभर की इस बयानबाजी के पीछे है पूर्वांचल के राजनीतिक समीकरण। दरअसल ओपी राजभर की पूरी राजनीति यूपी के पूर्वांचल पर ही आधारित है। 2022 में हुए विधानसभा चुनाव के बाद उनकी पार्टी सुभासपा की स्थिति को देखें तो उनके पास छह विधायक हैं और सभी विधायक पूर्वांचल के जिलों से ही आते हैं। सुभासपा के गाजीपुर में दो विधायक जहूराबाद और जखनिया से हैं। बलिया में एक विधायक बेलथरा रोड सीट से है। मऊ जिले में एक विधायक मऊ सदर विधानसभा सीट से है। जौनपुर में एक विधायक जफराबाद से है और बस्ती जिले में एक विधायक महादेवा सीट से है। जहूराबाद से खुद Om Prakash Rajbhar, जखनिया से बेदीराम, बेलथरा रोड से हंसूराम, जफराबाद से जगदीश नारायण, महादेवा सीट से दूधराम और मऊ सदर सीट से अब्बास अंसारी सुभासपा का विधायक है। खास बात यह है कि मऊ सदर सीट से विधायक अब्बास अंसारी मुख्तार अंसारी का बेटा है और उससे भी बड़ी बात यह है कि मऊ विधानसभा सीट से खुद मुख्तार अंसारी पांच बार विधायक रह चुका है।
तीसरी खास बात यह है कि मऊ विधानसभा सीट घोसी लोकसभा क्षेत्र के अंतर्गत आती है और 2024 में घोसी लोकसभा सीट से कोई और नहीं बल्कि खुद Om Prakash Rajbhar का बेटा अरविंद राजभर चुनाव लड़ रहा है। दूसरी तरफ सुभाषपा को दो विधायक देने वाले गाजीपुर में भी अंसारी परिवार का पूरा दबदबा है। गाजीपुर का मौजूदा सांसद भी मुख्तार के घर से ही है। 2019 का लोकसभा चुनाव मुख्तार अंसारी के भाई अफजाल अंसारी ने ही जीता था। गाजीपुर की एक और खास बात है कि इसी जिले में मोहम्मदाबाद विधानसभा क्षेत्र भी है जो बलिया लोकसभा सीट के तहत आता है। मोहम्मदाबाद ही वो सीट है जहां से अफजाल अंसारी पांच बार, उसका भाई सिबगतुल्लाह दो बार और सिबगतुल्लाह का बेटा सुहैब अंसारी 2022 में विधायक बना है। यानी पूर्वांचल खास तौर पर गाजीपुर और मऊ वो इलाके हैं जो कई लोकसभा और कई विधानसभा सीटों और चुनावों को प्रभावित करते हैं। इन दोनों जिलों में अंसारी परिवार की पैठ और दबदबा होने की वजह से ही Om Prakash Rajbhar उनके आगे नतमस्तक हैं। अब आपको समझ आ गया होगा कि Om Prakash Rajbhar क्यों मुख्तार अंसारी और उसके परिवार की चरण वंदना में लगे रहते हैं। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। नमस्कार।